भाई, जब से मैंने फिल्म देखना शुरू किया तब से एक बात बोली जाती है, बॉलीवुड में कंटेंट माने akshay kumar। पांच फिल्में पांचों का सब्जेक्ट अलग-अलग होगा। लेकिन फिर आई मास की आंधी और akshay kumar की फिल्मों के थिएटर खाली हो गए। पब्लिक को पैडमैन और ओ एम जी टू जैसी मूवी सिर्फ डिस्कशन के लिए अच्छी लगती हैं। तो अब जैसा पब्लिक का टेस्ट वैसे akshay kumar की फिल्में बदलेंगी। आपने बोला मास तो अक्षय का खिलाड़ी वर्जन लोडिंग फर्स्ट क्लास। bade miyan chote miyan इस फिल्म का सिर्फ नाम सुन रहे हैं हम लोग काफी लंबे टाइम से, बीच बीच में पोस्टर्स आते रहते हैं, उससे कोई खास फर्क पड़ा नहीं। लेकिन सब्र का फल मीठा क्यों होता है वो आज समझ आया जब akshay kumar प्लस tiger shroff की फिल्म का उम्मीद से बढ़कर teaser देखने को मिला। बॉस देखो भाई, सबसे पहले तो आपको क्रेडिट देना पड़ेगा फिल्म बनाने वाले और उसमें काम करने वाले लोगों को, क्योंकि जब एक बॉलीवुड फिल्म में आपके पास दो बड़े-बड़े एक्टर्स मौजूद हैं, उसके बावजूद अगर फिल्म का फर्स्ट teaser Prithviraj की एंट्री से शुरू हो रहा है तो ये साफ इशारा है bade miyan chote miyan को सीरियसली लेना पड़ेगा आपको। ये कोई हीरोपंती टाइप हीरो का करियर चमकाने वाली फिल्म नहीं होने वाली। हाँ तो Prithviraj इस teaser का एक्स फैक्टर है बॉस, बिना चेहरा दिखाए सिर्फ अपनी आवाज से विलन कौन है बता देना, वो भी एक नॉन हिंदी एक्टर का इस लेवल का वॉइस प्रेजेंस, समझ रहे हो। फिल्म के अंदर दो हीरो के सामने सिर्फ एक विलन को क्यों लिया गया, क्योंकि वो काफी होगा। सब कुछ छोड़ो भाई, akshay kumar का कमबैक जो मेरे लिए तो वैसे ओ एम जी टू से ही हो गया था, वो one of the best film थी लाइफ टाइम बॉलीवुड में। लेकिन काफी लोग तब थिएटर गए नहीं, तो अक्षय पाजी ने बदला लिया है भाई, क्योंकि इस teaser को देखने के बाद ऐसा हो नहीं सकता कि आप फिल्म के टिकट्स बुक ना करो। बहुत लंबे टाइम बाद अक्षय का वो कॉन्फिडेंट लुक वापस आया है यार। bade miyan chote miyan में वो ओरिजिनल खिलाड़ी वाली झलक दिख रही है मुझे। akshay kumar हेटर्स जो पीछे पड़े रहते हैं, इनके सेल्फी का नाम लेके डराते हैं, कलेक्शन का मजाक बनाते हैं, उनको डायरेक्ट इस teaser को देखने के बाद डॉक्टर की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि bade miyan chote miyan इस साल सबसे बड़ी ओपनिंग ले सकती है बॉस, सकती क्या लेने वाली है समझो। teaser छोटा था लेकिन काफी हिंट्स दे गया कि फिल्म में भाई खतरनाक स्टंट्स और एक्शन वगैरह होने वाला है, शायद जो आज तक इंडियन सिनेमा में किसी ने ट्राई नहीं किया। एक स्पेशल चीज यहाँ पे लिख के जरूर रख लेना, वो ये कि फिल्म में जो एक्शन वगैरह डाला है ना वो टोटली रियल होगा, माने वीएफएक्स का ज्यादा इस्तेमाल नहीं किया गया है। यार मैं तो हमेशा से ही बोलती हूँ कि tiger shroff को ना एक proper super hero action film करनी चाहिए, वो बंदा बना ही तोड़फोड़ करने के लिए है। ये जबरदस्ती का हर हीरो को रोमांस आना चाहिए, इमोशंस आने चाहिए, डांस आना चाहिए, ये सब फालतू चीजें हैं। bade miyan chote miyan में tiger shroff का असली पावर एक्शन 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 देखने को मिलेगा और फिल्म अपने आप बढ़िया बन जाएगी, क्योंकि भाई teaser में छोटा सा ही सही लेकिन टाइगर का जो डायलॉग बोलने का तरीका है उससे मैं तो इम्प्रेस नहीं हुई, वो डिपार्टमेंट अक्षय को संभालना पड़ेगा। अच्छा मैंने नोटिस किया कुछ लोग अभी से कमेंट करने लगे हैं कि 800-900 करोड़ कहीं नहीं गए, 1000 करोड़ भी पार कर देगी ये फिल्म। तो भूल गए इसी सेम प्रोडक्शन हाउस ने हमें गणपत जैसा धोखा दिया था, उसके जख्म अभी भी ताजा हैं भाई। और इस teaser में भी वो फ्यूचर वाले कुछ शॉट्स तो डाले गए हैं यार, बस इसका ओवरडोज नहीं होना चाहिए, हमें प्रॉपर एक्शन फिल्म चाहिए बस। और भाई ये हिंदुस्तान वर्सेस पाकिस्तान वाला ओवरडोज नहीं करना है प्लीज। हर दूसरी फिल्म इस पे बनेगी तो पब्लिक बोर हो जाती है, फिल्म पुरानी सी लगने लगती है।
इसीलिए bade miyan chote miyan का जो trailer आएगा उसको असली गेम चेंजर साबित होना पड़ेगा। खूब सारे Action Scenes डाले जाएं ताकि पब्लिक को रीजन मिले थिएटर जाने का। और Prithviraj एज विलन का सस्पेंस बना के रखना पड़ेगा, ज़्यादा स्टोरी रिवील भी नहीं करना है वरना लोग घर पे देख लेते हैं, ओटीटी का ज़माना है। तो यार bade miyan chote miyan अनडाउटेडली बॉलीवुड की स्ट्रॉन्ग मास फिल्म जैसी दिखाई पड़ रही है जो साउथ मूवी से कम्पीट करने वाली है। लेकिन सिर्फ teaser से एक्सपेक्टेशंस आसमान तक मत लेके जाना, हमें दूसरी गणपत नहीं चाहिए। trailer का वेट करते हैं, उम्मीद है इस बार ईद मीठी होगी। तो भैया मेरी बातें खत्म, अब आप अपना review शुरू कर दो नीचे कमेंट्स में। बाकी थोड़ा सा इंतजार, मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.